नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 5 February, 2022 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज देखो तीन इश्यूज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो Marital Rape का आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे कॉम्प्रिहेंसिव ढंग से, ये हिंदू का आर्टिकल है। दूसरे नंबर पे हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे Inland Waterways से संबंधित, एडवांटेजेस, चैलेंजेस सब कुछ डिस्कस करेंगे। और तीसरे नंबर पे GS Paper 1 में जो सेकुलरिज्म का टॉपिक है उससे संबंधित आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे और इसके थ्रू आपका जो सेकुलरिज्म का टॉपिक है वो ब्रीफली रिवाइज हो जाएगा। अब देखो ये जो आर्टिकल है ना हिंदू में बड़ा सारा, यहां से दो तीन पॉइंट निकल के आते हैं। ये दो तीन पॉइंट जो निकल के आते हैं वो मेरिट वर्सेस रिजर्वेशन डिबेट से संबंधित हैं। वो आठ पॉइंट्स हालांकि है रिजर्वेशन के ही पक्ष में। क्या पॉइंट्स हैं देखो, अक्सर जो कुछ लोग बोलते हैं रिजर्वेशन जो है वो Equality को अंडरमाइन करता है। रिजर्वेशन मतलब जो रिजर्व कैटेगरी में लोग आते हैं उनके लिए कट ऑफ कम होती है, तो ये Equality को अंडरमाइन करता है। इसके विरोध में राइटर ये कहते हैं, अभी हाल ही में जो जस्टिस चंद्रचूड़ और जस्टिस बोपन्ना की बेंच ने जो ऑर्डर दिया था, वो ऑर्डर मतलब आपको याद होगा ना, वो केस गया था जो पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल एडमिशंस होते हैं नीट के थ्रू, उसमें गवर्नमेंट ने रिजर्वेशन को एक्सटेंड किया था, तो ये केस सुप्रीम कोर्ट के सामने पहुंचा था, आपको याद होगा। तो इस केस में जस्टिस चंद्रचूड़ और बोपन्ना की बेंच ने जो ऑर्डर दिया ना, उस ऑर्डर से पॉइंट्स ड्रा करते हैं राइटर और बोलते हैं, देखो दो तरह की Equality होती है, एक फॉर्मल Equality, एक सब्सटेंटिव Equality। फॉर्मल Equality तो मतलब सबको आप इक्वल ट्रीट करो चाहे वो किसी भी सिचुएशन में हो। जैसे यहाँ पे कोई पर्सन है वो बिल्कुल स्वस्थ है, यहाँ पे अगर दूसरा कोई पर्सन है उसकी पैर में कोई डिफेक्ट है तो भी उसको बराबर ही खड़ा करो। ऐसा नहीं कि जिसकी जो डिफरेंटली एबल्ड है, स्पेशली एबल्ड है, उसको थोड़ा पीछे खड़ा करो, नहीं। ये है फॉर्मल Equality, आप सबको इक्वल ट्रीट कर रहे हो चाहे किसकी कैसी भी सिचुएशन हो। लेकिन सब्सटेंटिव Equality में ना आप ये ध्यान देते हो सबको इक्वल ट्रीट करना तभी फेयर है जब वो सेम पोजीशन में हो। मतलब अब जिस पर्सन की टांग में डिफेक्ट है, देखो वो सेम पोजीशन में नहीं है ना कि दूसरे पर्सन का मुकाबला कर सके। तो यहीं पर कंसेप्ट निकल के आता है एफर्मेटिव एक्शन का। रिजर्वेशन जो है वो एक एग्जाम्पल है एफर्मेटिव एक्शन का। एफर्मेटिव एक्शन में आप जो डिसएडवांटेज सेक्शंस के लोग हैं ना उनको स्पेशल ढंग से ट्रीट करते हो, क्योंकि पास्ट में उनकी जो सिचुएशन है खराब रही है। अगर उनको बाकी लोगों के समान ट्रीट किया जाएगा ना तो फिर ये Equality नहीं होगी। समझ गए फॉर्मल Equality और सब्सटेंटिव Equality के बीच में क्या डिफरेंस है। दूसरा पॉइंट राइटर ये देते हैं, देखो ये बोलना कि जिसके कम मार्क्स आए उसको एडमिशन मिल गया या फिर उसको प्री पार हो गया या फिर मेंस पार हो गया, और जनरल कैटेगरी का वो स्टूडेंट जिसका ज्यादा मार्क्स थे रिजर्व कैटेगरी के पर्सन से लेकिन फिर भी उसका क्लियर नहीं हुआ, तो मेरिट जो है वो अंडरमाइन हो गई।
तो राइटर इसके जवाब में अपना तर्क देते हैं, वो बोलते हैं देखो ये जो सिचुएशन है ना एग्जाम वाली, ये तो कैंडिडेट की जो रिजर्व कैटेगरी का पर्सन है उसकी उस समय की सिचुएशन होती है, लेकिन बाद में वो पर्सन कैसे परफॉर्म करेगा सिविल सर्वेंट बन के, उसके इंडिविजुअल करेक्टर पर भी डिपेंड करता है, उसकी कैपेबिलिटी पर डिपेंड करता है, उसके पास्ट एक्सपीरियंस पर डिपेंड करता है, बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है। तो एग्जाम में उसके कम मार्क्स थे, इस वजह से वो आगे जाके भी खराब परफॉर्म करेगा ऐसा नहीं होता। ये राइटर का व्यू है। देखो ये बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल डिबेट है, लेकिन हम आज इस आर्टिकल में वो पॉइंट्स डिस्कस कर रहे हैं जो राइटर ने दिए हैं। वो कहते हैं कि अगर देखो रिजर्व कैटेगरी के लोग सर्विस में आते हैं तो रिप्रेजेंटेशन, रिप्रेजेंटेशन भी इंक्लूसिव होती है। तो कुल मिला के वो रिजर्वेशन के पक्ष में तर्क दे रहे हैं। तो कहीं पर आपको रिजर्वेशन के पक्ष में लिखना हो तो आप इन पॉइंट्स का इस्तेमाल कर सकते हो अपने आंसर को सब्सटेंशिएट करने के लिए। और विपक्ष में क्या पॉइंट्स हैं वो देखो, हमने पहले भी काफी सारे रिजर्वेशन के आर्टिकल डिस्कस किए हैं और आगे भी ऐसा कोई आर्टिकल आएगा तो रिजर्वेशन नए पॉइंट्स जो होंगे रिजर्वेशन के खिलाफ उनको भी डिस्कस करेंगे। अब देखो आगे बढ़ने से पहले एक कौटिल्य का कोट है जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हो करप्शन से संबंधित आपको अगर कुछ लिखना हो। कौटिल्य ने कहा था अगर देखो जीभ पर शहद या फिर जहर हो, मतलब आपकी जीभ पर, आपकी नहीं किसी पर्सन की जीभ पर शहद या फिर जहर रख दिया तो ये बहुत इंपॉसिबल है कि वो पर्सन शहद को या फिर जहर को टेस्ट नहीं करेगा। जीभ के ऊपर ही रख दिया तो फिर वो जाहिर तौर पर जहर हो या फिर शहद हो उसे टेस्ट करेगा ही। उसी प्रकार से सिविल सर्वेंट्स जो रेवेन्यू इकट्ठा करते हैं सरकार के लिए, उनके हाथों में रेवेन्यू होता है, तो ये काइंड ऑफ थोड़ा इंपॉसिबल है कि वो उस रेवेन्यू को टेस्ट ना करें। तो ये कौटिल्य ने कहा था। मतलब जैसे देखो मछली है वो पानी के अंदर है, कब वो पानी पी ले कब ना पिए पता भी नहीं लगता। उसी प्रकार से सिविल सर्वेंट्स जो रेवेन्यू इकट्ठा करते हैं उनके हाथों में रेवेन्यू होता है, कब वो रेवेन्यू की चोरी कर लें पता भी नहीं लगता। First important article marital rape से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो आज का आर्टिकल डिस्कस करने से पहले Marital Rape से संबंधित जो एक पुराना आर्टिकल है वो हम रिवाइज करते हैं ताकि जो बेसिक्स हैं आपके Marital Rape से संबंधित वो क्लियर हो जाएं।
क्या मतलब है Marital Rape का? देखो सिंपल मतलब ये है, शादी के बाद जब कोई पर्सन अपने स्पाउस के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है बिना उसकी कंसेंट के, तो ये है Marital Rape. वैसे तो देखो Marital Rape husband के द्वारा भी किया जा सकता है और वाइफ के द्वारा भी किया जा सकता है, लेकिन ज्यादा फोकस इसी एस्पेक्ट पे है कि जब हस्बैंड के द्वारा बिना वाइफ की कंसेंट के वाइफ के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स एस्टैब्लिश किया जाता है।
देखो, ये उस मानसिकता का एविडेंस है जिसके तहत मैन जो है वो ये मानते हैं महिला हमारी प्रॉपर्टी है। इस मानसिकता के तहत बहुत से रेप हमारे देश में होते हैं और शादी के बाद भी पुरुषों के द्वारा महिलाओं के साथ उनकी अनुमति के बिना जो ये सेक्स किया जाता है, ये उसी मानसिकता का परिचय है कि वुमन जो है वो हस्बैंड की प्रॉपर्टी है, यानी वाइफ जो है वो हस्बैंड की प्रॉपर्टी है। आज 100 से अधिक देशों में Marital Rape जो है वो क्रिमिनलाइज हो चुका है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इंडिया उन 36 देशों में से एक है जहां पे अभी भी Marital Rape जो है वो क्रिमिनलाइज नहीं है, यानी कोई सजा नहीं है Marital Rape की। बात करें कंटेस्ट क्या है, अभी हम ये क्यों डिस्कस कर रहे हैं। देखो, छत्तीस, छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट के पास एक मामला पहुंचा था। उस मामले के तहत वाइफ ने हस्बैंड के खिलाफ काफी सेक्शंस के तहत, आईपीसी की काफी सारे सेक्शंस के तहत केस दर्ज करवाया था। सेक्शन 376 जो रेप से रिलेटेड है, सेक्शन 377 ये अननेचुरल सेक्स से संबंधित है, मतलब नेचर के अगेंस्ट सेक्स। सेक्शन 498A ये रिलेटेड है cruelty towards wife by husband और his relatives. Husband या फिर हस्बैंड के रिश्तेदारों के द्वारा वाइफ के ऊपर क्रूअल्टी करना, क्रूअल्टी मतलब क्रूरता, मतलब वाइफ के ऊपर फिजिकली या फिर मेंटली नुकसान पहुंचाना, हार्म करना। तो देखो, ये मामला पहुंचा था हाईकोर्ट के पास। ट्रायल कोर्ट ने तो वाइफ के इन सभी चार्जेस को अपहेल्ड किया था, मतलब, लेकिन छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट ने सेक्शन 498A और सेक्शन 377 इनको तो अपहेल्ड किया, लेकिन छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट ने यह बोला कि भैया सेक्शन 376 के तहत कोई केस नहीं बनता है। छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट ने यह भी कहा, शादी के बाद अगर देखो वाइफ की एज 18 साल से ज्यादा है तो हस्बैंड और वाइफ आपस में सेक्स करते हैं और वाइफ की अगर कंसेंट नहीं भी है तो ये रेप नहीं कहलाएगा। मतलब देखो, आज के समय में कानून ये कहता है हस्बैंड और वाइफ के बीच जो भी सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है शादी के बाद, और अगर वाइफ की एज 18 साल से ज्यादा है तो सभी जो सेक्सुअल इंटरकोर्स हैं वो कंसेंसुअल हैं, यानी सहमति के साथ हैं। कोई भी Marital Rape का केस जो है वो दर्ज नहीं हो सकता अभी के कानून के अनुसार। राइटर कहती हैं देखो ये कानून में डिस्क्रिपेंसी है, यानी कमी है। इसके बाद हम उन आर्ग्यूमेंट्स को डिस्कस करते हैं जो दिए जाते हैं Marital Rape को क्रिमिनलाइज करने के लिए। सबसे पहला आर्ग्यूमेंट, देखो, Marital Rape को क्रिमिनलाइज नहीं किया गया है हमारे देश के कानून में, तो इसका मतलब शादी के बाद हस्बैंड को एक प्रकार से लाइसेंस मिल गया है बिना वाइफ के कंसेंट के उनके साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स इस्टेब्लिश करने का। मतलब हस्बैंड फोर्स की सहायता से भी, यानी जबरन वाइफ के साथ सेक्स कर सकते हैं, कोई क्रिमिनलाइजेशन का प्रोविजन नहीं है इस सिलसिले में। उसके बाद नेक्स्ट है डॉक्ट्रिन ऑफ कन्वर्चर। आप ये समझिए, देखो एक ईरा, विक्टोरिया ईरा, जब ब्रिटेन की क्वीन विक्टोरिया थी, ये उस समय की बात है 1837 से लेकर 1901 के बीच की। उसी समय ये इंडियन पिनल कोड के प्रोविजंस आए 1860 में, और उस समय इंडिया ब्रिटेन का गुलाम हुआ करता था, कॉलोनी था ब्रिटेन की। तो उस समय ये डॉक्ट्रिन ऑफ कन्वर्चर ये था कि महिला के अलग से कोई इंडिपेंडेंट राइट्स नहीं है, मतलब शादी के बाद वाइफ जो है उनके राइट्स सबज्यूम, सबज्यूम हो जाएंगे हस्बैंड के राइट्स में। मतलब वाइफ जो है वो हस्बैंड का कामकाज देखेंगी। सीधे लफ्जों में बात करें तो वाइफ की जो आइडेंटिटी है वो हस्बैंड की आइडेंटिटी में सबज्यूम हो जाएगी, मिल जाएगी। ये डॉक्ट्रिन था डॉक्ट्रिन ऑफ कन्वर्चर। और ये डॉक्ट्रिन तभी आया था जब आईपीसी आए थे हमारे देश में, उसमें ब्रिटेन राज कर रहा था इंडिया पर 1860 में। तो तब के प्रोविजंस अभी तक चेंज नहीं हुए हैं। तब तो देखो महिला और पुरुष को इक्वल नहीं माना जाता था, बट आज हालात जो हैं वो चेंज हो चुके हैं। आज महिलाओं के पास प्रॉपर्टी इनहेरिट करने का अधिकार है, आज महिला की जो आइडेंटिटी है पुरुषों की आइडेंटिटी से अलग है, तो Marital Rape को भी क्रिमिनलाइज करने की आवश्यकता है। इसके बाद आर्ग्यूमेंट दिया जाता है आर्टिकल 14 से संबंधित। देखो, इंडियन वुमेन को इंडियन मैन के बराबर ट्रीट करना चाहिए और शादी के बाद महिलाओं के भी इंडिविजुअल ह्यूमन राइट्स होने चाहिए। ऐसा नहीं कि हाँ शादी हो गई तो वाइफ के जो इंडिविजुअल राइट्स हैं वो खत्म हो गए, ये तो गलत है ना। नेक्स्ट, सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 21 के तहत कहा है कि बॉडी की जो इंटीग्रिटी है ये आर्टिकल 21 का पार्ट है, और आपको पता है आर्टिकल 21 तो एक फंडामेंटल राइट है। मतलब वुमन को पूरा पूरा अधिकार है अपने हस्बैंड के साथ सेक्सुअल रिलेशंस को रिफ्यूज करने का, क्योंकि बॉडी की इंटीग्रिटी और प्राइवेसी ये देखो संविधान के आर्टिकल 21 के अंतर्गत आते हैं। पुट्टास्वामी केस की जजमेंट के बाद राइट टू प्राइवेसी भी एक फंडामेंटल राइट है। इसके बाद नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट ये दिया जाता है, देखो रेप तो रेप है, चाहे वो किसी अजनबी के द्वारा किया जाए या फिर हस्बैंड के द्वारा किया जाए, मतलब जो परपिट्रेटर है वो कोई भी हो, रेप तो रेप है। इसके बाद rape not ground for divorce. देखो अगर Marital Rape का सामना किसी वाइफ के द्वारा किया जाता है और वो वाइफ कोर्ट में जाके कहती है कि मेरा Marital Rape हुआ है, तो ये ग्राउंड नहीं है डाइवोर्स लेने का, यानी तलाक लेने का।
इस वजह से वो वाइफ्स जो Marital Rape का सामना करती हैं वो हेल्पलेस फील करती हैं, क्योंकि ये ग्राउंड है ही नहीं तलाक लेने का। अगर देखो Marital Rape को क्रिमिनलाइज किया जाता है तो फिर वाइफ्स को बचाया जा सकता है एब्यूजिव हस्बैंड से। और जब देखो सौ से अधिक देशों ने इसे क्रिमिनलाइज कर दिया है तो भारत को भी कर देना चाहिए। इवन निर्भया केस के बाद जो जे एस वर्मा कमेटी गठित की गई थी, उस कमेटी ने भी यही कहा था कि Marital Rape को क्रिमिनलाइज कर दिया जाए। ये हमने वो आर्गुमेंट्स डिस्कस किए जो दिए जाते हैं Marital Rape को क्रिमिनलाइज करने के लिए। अब हम उन आर्गुमेंट्स को डिस्कस करते हैं जो कहते हैं कि Marital Rape को क्रिमिनलाइज नहीं करना चाहिए। सबसे पहला देखो, अगर Marital Rape को क्रिमिनलाइज किया जाता है तो इसमें इंप्लीमेंटेशन के इश्यूज आएंगे। अब देखो, बंद कमरे में हस्बैंड और वाइफ के बीच क्या हो रहा है ये सिर्फ हस्बैंड और वाइफ जानते हैं। तो फिर कल को अगर वाइफ के द्वारा हस्बैंड के ऊपर Marital Rape का केस मतलब चार्ज लगा भी दिया जाता है तो ये प्रूफ कैसे होगा? क्या कानून टोटली वाइफ की स्टेटमेंट पर निर्भर करेगा? वाइफ तो देखो बहुत बार झूठ भी बोलती है, आपको पता है दहेज संबंधित, रेप संबंधित कितने सारे केसेस सामने आते हैं, झूठे केसेस सामने आते हैं। तो बहुत से हस्बैंड्स का हरासमेंट होगा अगर Marital Rape को क्रिमिनलाइज इस प्रकार से कर दिया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट भी मिसयूज ऑफ लॉ से संबंधित है। ये देखो एक टूल बन जाएगा हस्बैंड्स को हरास करने का। और देखो मैरिज का जो इंस्टीट्यूशन है ना हमारे देश में, काफी पवित्र इंस्टीट्यूशन है। मतलब मैरिज को हमारे देश में जिस लिहाज से देखा जाता है उस लिहाज से वेस्टर्न कंट्रीज में नहीं देखा जाता। अगर Marital Rape को क्रिमिनलाइज कर दिया जाता है तो मैरिज का जो ये इंस्टीट्यूशन है ना पूरी तरह से डिस्टेबलाइज हो जाएगा, फैमिलीज में एनार्की आ जाएगी। ये देखो देश हित में भी नहीं है, क्योंकि फैमिली देखो एक प्लेटफॉर्म है फैमिली वैल्यूज को अपहोल्ड करने का, और देश को सस्टेन करने में भी ये फैमिली वैल्यूज जो है वो बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट करती हैं। इसके बाद नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट ये दिया जाता है, इवन लॉ कमीशन ने भी मना किया है कि Marital Rape को क्रिमिनलाइज नहीं करना चाहिए। और वैसे देखो ये जो इशू है क्रिमिनल लॉ है, ये कॉन्करेंट लिस्ट में आता है। क्रिमिनल लॉ को इंप्लीमेंट किया जाता है स्टेट्स के द्वारा, जबकि देखो हमारे देश में अलग-अलग स्टेट्स में कल्चर जो है वो अलग-अलग है, बहुत डाइवर्सिटी है। हर एक स्टेट में जो प्रॉब्लम्स हैं वो अलग-अलग हैं। लिटरेसी की प्रॉब्लम है, महिलाओं की फाइनेंशियल एम्पावरमेंट की दिक्कत है, सोसाइटी में माइंडसेट की दिक्कत है, गरीबी, वास्ट डाइवर्सिटी, मतलब इन सब फैक्टर्स को कंसिडर करना जरूरी है इससे पहले कि हम Marital Rape को क्रिमिनलाइज करें।
सबसे लास्ट में अवेयरनेस भी देखो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सिर्फ Marital Rape को क्रिमिनलाइज करने से काम नहीं चलेगा, मोरल और सोशल अवेयरनेस स्प्रेड करना जरूरी है। तो ये हमने उन आर्ग्यूमेंट्स को डिस्कस किया जो Marital Rape को क्रिमिनलाइज करने के अगेंस्ट दिए जाते हैं। अब कंक्लूजन आप दीजिए, मतलब यूपीएससी में आपको Marital Rape के बारे में लिखना है तो आप क्या कंक्लूजन दोगे? इस प्रकार का कंक्लूजन दिया जा सकता है कुछ कि हाँ, Marital Rape क्रिमिनलाइज तो होना चाहिए, लेकिन उससे पहले क्या समाज इसके लिए तैयार है? इससे पहले कि Marital Rape को क्रिमिनलाइज किया जाए, एक प्रॉपर मैकेनिज्म इस्टेब्लिश किया जाए ताकि इसका मिसयूज ना हो, और उससे भी ज्यादा सोसाइटी में अपने आप से Equality आना जरूरी है।
तो इस प्रकार से हमने Marital Rape से संबंधित जो इशू है वो रिवाइज कर लिया। अब जो तीन चार नए पॉइंट्स हैं आज के आर्टिकल में, उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। देखो आईपीसी सेक्शन 375 जो है वो रेप से संबंधित है। इसमें देखो एक एक्सेप्शन दी गई है, एक्सेप्शन 2 टू सेक्शन 375। यहां पर देखिए नीचे ये सेक्शन कहती है अगर एक मैन अपनी वाइफ के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स इस्टेब्लिश करता है और वाइफ की एज अगर 18 साल से ऊपर है तो फिर ये रेप नहीं होगा। ये एक्सेप्शन जो है वो एज्यूम करती है कि वाइफ और हस्बैंड के बीच जो भी सेक्सुअल रिलेशंस होंगे वो कंसेंट के साथ ही होंगे। समझ गए आप? आईपीसी सेक्शन 375 में एक्सेप्शन दी हुई है कि हस्बैंड और वाइफ के बीच अगर वाइफ की एज 18 साल से ऊपर है तो हस्बैंड और वाइफ के बीच जो भी सेक्सुअल रिलेशंस इस्टेब्लिश होते हैं वो कंसेंट के साथ होते हैं, ये एज्यूम कर लिया गया है इस एक्सेप्शन में। जबकि कुछ एक्सपर्ट्स ऐसे हैं जो ये डिमांड कर रहे हैं इस एक्सेप्शन को हटा दिया जाए। मतलब मैरिज के बाद अगर हस्बैंड और वाइफ के बीच में सेक्सुअल रिलेशंस इस्टेब्लिश होते हैं तो कंसेंट होना जरूरी है वाइफ की। ऑलमोस्ट 5 साल पहले जब दिल्ली हाईकोर्ट में यह मामला पहुंचा था ना, तो उस समय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपोज किया था कि इस एक्सेप्शन को ना हटाया जाए। 2017 से पहले 2016 में भी सरकार ने Marital Rape के कंसेप्ट को रिजेक्ट कर दिया था, ये कहकर कि ये जो कंसेप्ट है ना Marital Rape का, ये इंडियन कंटेक्स्ट में आप अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि इंडिया में अभी इलिटरेसी, एजुकेशन का अभाव, पुवर्टी बहुत ज़्यादा है और सोशल कस्टम्स भी काफ़ी ज़्यादा हैं, वैल्यूज़ जो हैं हमारी वो वेस्टर्न कंट्रीज से अलग हैं, काफ़ी सारे अलग अलग रिलीजियस बिलीफ्स भी हैं और सोसाइटी का माइंडसेट कुछ ऐसा है कि वो मैरिज का जो इंस्टीट्यूशन है ना इसे काफ़ी ज़्यादा पवित्र मानते हैं। और जैसा हमने पहले डिस्कस किया, कुछ एक्सपर्ट्स का यह भी मानना है कि Marital Rape का कंसेप्ट अगर इंडियन कंटेक्स्ट में इंप्लीमेंट किया जाता है तो मैरिज के इंस्टीट्यूशन पर काफ़ी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। जैसे देखो, एक जो सबसे स्ट्रॉन्ग लॉजिकल रीजन दिया जाता है कि मान लीजिए वाइफ ने हस्बैंड पर आरोप लगाया Marital Rape का और कहा कि कंसेंट नहीं थी, लेकिन हस्बैंड ने कहा कि कंसेंट थी, अब डिसाइड कैसे होगा, मतलब दोनों अपनी अपनी बात बोल रही हैं। अब कुछ लोग कहेंगे कि महिला की बात मानी जाए, महिला जो है वो सच बोल रही है, अगर कंसेंट नहीं थी तो महिला की बात मानी जाए। बट आपको भी पता है कितने झूठे केसेस भी सामने आते हैं रेप के, तो इस प्रोविजन का काफी ज्यादा मिसयूज भी होगा। अगर हस्बैंड वाइफ में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है तो वाइफ के द्वारा Marital Rape का केस दर्ज करवा दिया जाएगा। तो ये सब सोच समझ के सरकार फैसला ले कि इंडिया के कंटेक्स्ट में जो Marital Rape का कंसेप्ट है वो कितना फिट बैठेगा। वैसे राइटर ये बोलते हैं कि सरकार का ये तर्क कि मैरिज के इंस्टीट्यूशन में इंटरफेरेंस हो जाएगा Marital Rape के कंसेंट, अ, कंसेप्ट की वजह से, देखो राइटर कहते हैं वो तो पहले से ही है। डोमेस्टिक वायलेंस का एक्ट आया था 2006 के आसपास, तो वो जो एक्ट है वो डोमेस्टिक वायलेंस की समस्या को एड्रेस करता है। तो ऑलरेडी फैमिली के अंदर हस्बैंड और वाइफ के बीच क्या चीज़ें हैं उनको कानून के द्वारा रेगुलेट किया जा रहा है, तो Marital Rape जो है वो कोई नई चीज़ नहीं होगी, मतलब ये विपरीत तर्क है। तो दोनों साइड्स के तर्क हमने जान लिए, तो ये हमने पूरा कंसेप्ट डिटेल से डिस्कस किया Marital Rape के बारे में। अब चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल हिंदुस्तान टाइम्स का इनलैंड वाटरवेज से संबंधित है। आप GS Paper 3 के इंफ्रास्ट्रक्चर से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये देखो हमारे देश में कुछ ऑपरेशनल इनलैंड वाटरवेज हैं। अभी कंटेक्स्ट ये है, हम ये आर्टिकल इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि 5 फरवरी को यानी आज के दिन एक शिपिंग वेसल एफसीआई से फूड ग्रेन लेके पहुंचेगा पटना से, वो शिपिंग वेसल अपनी जर्नी स्टार्ट करेगा और पहुंचेगा असम के पांडु में। यहां पर देखो आप ये वाला मैप देखिए, पटना आपको पता है बिहार की राजधानी है, तो पटना से लेके ये जो पांडु जगह है ना असम में, यहां पर शिपिंग वेसल फूड ग्रेन्स लेकर पहुंचेगा। तो ये जो शिपिंग वेसल है ये गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र नदी, इन दोनों को पार करेगा। इसके साथ साथ इंडो बांग्लादेश प्रोटोकॉल रूट जो है उस, उसको भी यूज करेगा। इस शिपिंग वेसल का नाम है एमवी लाल बहादुर शास्त्री। यहां पर देखो, और बात करें इस इंडो बांग्लादेश प्रोटोकॉल रूट की, ये देखो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में जो एग्रीमेंट साइन हुआ है ना, जिसके तहत इंडिया से शिपिंग वेसल्स जा सकते हैं बांग्लादेश को क्रॉस करके, वो रूट है ये इंडो बांग्लादेश प्रोटोकॉल रूट। ये प्रोटोकॉल रूट नंबर 1 है और ये सेकंड है। तो इस इंडो बांग्लादेश प्रोटोकॉल रूट का भी सहारा लेगा M V Lal Bahadur shipping vessel. अब इसके बाद ना इनलैंड वाटरवेज के काफी सारे एडवांटेजेस बताए जाते हैं। देखो इस शिपिंग वेसल की जर्नी जो है वो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, कितने दिन लगेंगे, कौन-कौन सी सिटीज से होके गुजरेगा, ये बस प्री में कहीं फोडर मटेरियल के तौर पे ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन यूज हो जाए तो अलग बात है। यूपीएससी मैप पूछ ले कि गंगा नदी के किनारे कौन सी सिटी पड़ती है, ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे कौन सी सिटी पड़ती है, तो वो अलग बात है। लेकिन मेंस के दृष्टिकोण से देखें तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनलैंड वाटरवेज जो हैं वो किस प्रकार से इसके एडवांटेजेस हैं और क्या-क्या इसके डिसएडवांटेजेस हैं। तो पहले हम एडवांटेजेस की बात करते हैं। सबसे पहले तो देखो, अगर रिवर्स के थ्रू, रिवर्स पर या फिर दूसरे जो इनलैंड वाटर बॉडीज हैं उन पर शिप्स अगर चलते हैं, माल एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाया जाता है, तो ये किफ़ायती पड़ता है, सस्ता पड़ता है। दूसरी चीज, अगर इनलैंड वाटरवेज के सहारे से कार्गो को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जाता है तो लास्ट माइल कनेक्टिविटी भी इस्टाब्लिश की जा सकती है। मतलब हमारे देश के बहुत से एरियाज ऐसे हैं जहां पर रोड इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं है। रोड इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा ना होने की वजह से वहां पे दूसरी फैक्ट्रीज या फिर दूसरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इस्टाब्लिश नहीं होता। अगर कनेक्टिविटी अच्छी हो इनलैंड वाटरवेज के थ्रू तो वहां पर भी डेवलपमेंट के फ्रूट्स आएंगे, वहां पर भी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आएगी। तो ये दूसरा बड़ा एडवांटेज है। तीसरा बड़ा एडवांटेज है एमिशंस का कम होना। अगर देखो रोड के थ्रू सामान भेजा जाता है ना तो एमिशंस ज़्यादा होता है, ग्लोबल वार्मिंग ज़्यादा होगी, क्लाइमेट चेंज ज़्यादा होगा। लेकिन इनलैंड वाटरवेज के थ्रू सामान भेजा जाता है तो रिलेटिवली एमिशंस कम होगा। नेक्स्ट, टूरिज्म सेक्टर प्रमोट होगा। इसके बाद नेक्स्ट एडवांटेज, काफ़ी सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज जो हैं वो भी जनरेट होंगी। बट देखो ऐसा नहीं कि इनलैंड वाटरवेज के सिर्फ और सिर्फ फायदे हैं, नुकसान नहीं है, मतलब चैलेंजेस भी काफ़ी हैं। सबसे पहला चैलेंज तो ये है, हमारे देश की बहुत सारी रिवर्स ऐसे हैं जिनमें 12 महीनों ठीक ठाक पानी का लेवल नहीं रहता। अब आप बताइए, पानी का लेवल ही नहीं होगा तो कैसे शिप्स चलेंगे उस रिवर में? कई रिवर्स ऐसी हैं जिनमें सिल्टेशन काफ़ी ज़्यादा है, यानी नीचे मिट्टी काफ़ी ज़्यादा जमा हुई हुई है। और दूसरा देखो, स्पीड जो है शिप्स के चलने की काफ़ी स्लो होती है, तो as comparison to rail transport और रोड ट्रांसपोर्ट यहाँ से जल्दी सामान भेजा जा सकता है, लेकिन इनलैंड वाटरवेज से सामान जब भेजा जाएगा तो ज़्यादा समय लगेगा। इसके बाद नेक्स्ट चैलेंज टेक्नोलॉजी का भी है। हमारे देश में ऐसे शिप्स अवेलेबल नहीं हैं छोटे-छोटे। सरकार अगर कुछ करेगी तो वो अलग बात है, फिलहाल टेक्नोलॉजी जो है वो अच्छे लेवल की नहीं है कि इनलैंड वाटरवेज पे शिप्स को दौड़ाया जा सके या फिर चलाया जा सके। लिमिटेड शिप्स हैं। कुछ एक्सपर्ट्स ये भी कहते हैं इससे बायोडाइवर्सिटी को नुकसान पहुंचेगा अगर इनलैंड वाटरवेज पर फोकस किया जाता है ज़्यादा। तो ये कुछ चैलेंजेस हैं जिनकी हमने बात की। अब लास्ट में बारी ये भी आती है कि सरकार क्या कर रही है, क्या करना चाहिए। सरकार ने देखो अपनी तरफ से जल मार्ग विकास जो प्रोजेक्ट है वो लॉन्च किया है इनलैंड वाटरवेज को प्रमोट करने के लिए। यहाँ पर देखो जल मार्ग विकास प्रोजेक्ट, इस प्रोजेक्ट में लोकल कम्युनिटी को भी शामिल किया जा रहा है ताकि उनकी सहायता से रिवर के आसपास जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं उनको भी प्रमोट किया जा सके।
जल मार्ग विकास प्रोजेक्ट में छियालीस सौ करोड़ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो डेवलप किया जा रहा है ताकि गंगा जो नेशनल वाटरवे वन है, इस वाटरवे की जो कैपेसिटी है उसे इन्हेंस किया जा सके और यहाँ पर सस्टेनेबल मूवमेंट हो सके उन वेसल्स की जो 2000 टन तक का सामान ले जा रही हैं। सरकार को लेकिन देखो इसके अलावा और बहुत सी चीज़ें करनी होंगी, जैसे कि मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी पे सरकार को काम करना होगा। ये जो इनलैंड वाटरवेज है ना, ये रेल ट्रांसपोर्ट, रोड ट्रांसपोर्ट के साथ में आपस में कनेक्टेड हों। ऐसा नहीं कि ये सारे सब आइसोलेशन में हैं, जहां पे इनलैंड वाटरवेज है वहां पे रेल या फिर रोड नहीं है, फिर तो कनेक्टिविटी ज़्यादा अच्छे से आएगी नहीं। अगर कनेक्टिविटी इस प्रकार से है ना कि road, road transport, rail transport और इनलैंड वाटरवे ट्रांसपोर्ट आपस में कनेक्टेड हैं अच्छे से, तो सीमलेस जो कार्गो है वो जा सकता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर। और नॉर्थ ईस्ट में जहां पे काफी ज्यादा दिक्कत है वहां पर भी कनेक्टिविटी ज्यादा अच्छी हो सकेगी। इसके अलावा हमारे देश में बहुत सी रिवर्स, बहुत सी लेक्स आपको पता है, उनको प्रिजर्व करने की आवश्यकता है, तो सरकार उनको प्रिजर्व करे ताकि तभी तो उनका इस्तेमाल हो सकेगा ना इनलैंड वाटरवेज के लिए। अगर वो प्रिजर्व स्टेट में ही नहीं होंगी, उनकी हालत खस्ता है, तो कैसे उनका इस्तेमाल किया जा सकता है इनलैंड वाटरवेज के लिए। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आप वे फॉरवर्ड में लिख सकते हो। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया इनलैंड वाटरवेज से संबंधित। अब अगला जो हमारा आज का आर्टिकल है वो देखो सेकुलरिज्म से संबंधित है। सेकुलरिज्म से संबंधित जो आर्टिकल है उसे तो आप GS Paper 1 में सोसाइटी से रिलेट कर सकते हो।
ये आर्टिकल लिखा गया है राजीव भार्गव के द्वारा। देखो, सेकुलरिज्म एक ऐसी विचारधारा है जो कहती है किसी के साथ सिर्फ इसलिए भेदभाव नहीं हो सकता कि वो पर्टिकुलर रिलीजन से संबंध रखता है, मतलब धर्म के नाम पर किसी से भेदभाव नहीं होना चाहिए। ये बेसिक मूलभूत बात है सेकुलरिज्म की। वैसे तो देखो सेकुलरिज्म जो है वो बहुत ही ज़्यादा कॉन्टेस्टेड आइडियोलॉजी है। वेस्टर्न कंट्रीज बोलती हैं हमारा जो सेकुलरिज्म का मॉडल है वो ठीक है। इसके अलावा टर्की का एक सेकुलरिज्म का मॉडल है, कम्युनिस्ट कंट्रीज एक अलग से मॉडल फॉलो करते हैं, इंडिया का अलग से एक सेकुलरिज्म का मॉडल है, और इंडिया में भी विभिन्न पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे पर आरोप लगाती रहती हैं कि आपका जो सेकुलरिज्म का मॉडल है वो सूडो सेकुलरिज्म है। तो इस आर्टिकल में हम कुछ बेसिक बातें डिस्कस करेंगे, सेकुलरिज्म के विभिन्न मॉडल्स को भी जानेंगे और अंत में जानेंगे कि गांधी का जो मॉडल है सेकुलरिज्म का वो हमारे देश के हिसाब से उपयुक्त क्यों है। लेकिन पहले हम सेकुलरिज्म से संबंधित कुछ बेसिक बातें डिस्कस करते हैं। सेकुलरिज्म वर्ड दिया किसने? देखो, एक ब्रिटिश राइटर थे होलियोक, उनके द्वारा सेकुलरिज्म वर्ड दिया गया था। उन्होंने सेकुलरिज्म के बारे में चार बातें बोली थी। पहली बात, स्टेट जो है वो न्यूट्रल होना चाहिए। स्टेट ना तो
किसी पर्सन के साथ डिस्क्रिमिनेशन इसलिए करे कि वो पर्टिकुलर धर्म से संबंध रखता है या फिर पर्टिकुलर धर्म के लोगों को प्रायोरिटी दे, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। रिलीजन के मामले में स्टेट न्यूट्रल होना चाहिए। दूसरी बात, स्टेट को साइंटिफिक टेम्पर डेवलप करना चाहिए। जैसे हमारे देश के संविधान में जो फंडामेंटल ड्यूटीज हैं उनमें साइंटिफिक टेम्पर का जिक्र है। तीसरी बात होलियोक ने ये बोली थी कि स्टेट को रैशनैलिटी प्रमोट करनी चाहिए। जैसे देखो, हमारे देश में काफ़ी सारे पॉलिटिशियंस इस प्रकार की बातें बोलते हैं कि महाभारत के समय वीडियो कॉलिंग हुआ करती थी। ये इरेशनल चीज़ें हैं, लॉजिक के आधार पर, फैक्ट्स के आधार पर नहीं हैं। तो स्टेट को सिर्फ और सिर्फ रैशनैलिटी प्रमोट करनी चाहिए, उन चीज़ों को प्रमोट करना चाहिए जो लॉजिक के आधार पर हो, जो फैक्ट्स के आधार पर हो। चौथा पॉइंट होलियोक ने ये बोला था, स्टेट सेकुलर मोरालिटी को प्रमोट करें। मोरालिटी का कंसेप्ट देखो एथिक्स में आता है। मोरालिटी का मतलब होता है पर्सनल स्टैंडर्ड्स, जिसके बेस पर कोई पर्सन डिसाइड करता है कौन सी चीज़ सही है कौन सी गलत है। तो सेकुलर मोरालिटी की बात बोली थी होलियोक ने। तो ये चार बातें होलियोक जो कि ब्रिटिश राइटर थे उनके द्वारा बोली गई थी सेकुलरिज्म से संबंधित, और उन्होंने ही ये वर्ड दिया था सेकुलरिज्म। आप मेरे एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए, क्या हम पहले के अपेक्षाकृत ज्यादा सेकुलर हुए हैं या फिर कम सेकुलर हुए हैं? देखो, हम पहले के अपेक्षाकृत काफी ज्यादा सेकुलर हुए हैं। आपको याद होगा पहले तो गीता या फिर दूसरे धर्मों के जो पवित्र ग्रंथ हैं उनको पढ़ाया जाता था, उनकी शिक्षा दी जाती थी। आज तो मॉडर्न स्कूल्स हैं, साइंटिफिक टेम्पर आधारित शिक्षा दी जाती है स्कूल्स में। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि धर्म आधारित जो स्कूल्स हैं वो पूरी तरह से ख़त्म हो गए हैं। आज भी काफ़ी सारे मदरसा चलते हैं। पहले मनुस्मृति या फिर दूसरे धर्मों की जो कोड ऑफ कंडक्ट थी जैसे शरीयत, ये सब लागू होती थी, लेकिन आज मॉडर्न स्टेट है, हमारे देश में संविधान है, आईपीसी है, सीआरपीसी है, ये सब मॉडर्न कानून लागू होते हैं। मनुस्मृति, शरीयत, उन सब चीज़ों को फॉलो नहीं किया जाता है। पहले तो राजा ये भी बोल दिया करते थे, मैं भगवान का रिप्रेजेंटेटिव हूँ, इस, इसलिए आप पर रूल कर रहा हूँ। राजा इसलिए करते थे ये सब चीज़ें क्योंकि लेजिटिमेसी हासिल कर सकें, जनता उनके रूल का विरोध ना करें। लेकिन आज के समय में ये सब चीज़ें नहीं रेलेवेंट हैं। अब तो हमारे देश के संविधान का प्रियम्बल है जिसमें हमने लिखा हुआ है we the people of India, मतलब हम सब ने मिलकर डिसाइड किया है हम भारत का निर्माण करेंगे, ये हमारा संविधान होगा और इस भारत का हम निर्माण करेंगे। धर्म के आधार पर इंडिया की लेजिटिमेसी नहीं है, हमारा अपना संविधान है, हम सब ने मिलके संविधान बनाया है। वो बात अलग है, डायरेक्टली हमने संविधान नहीं बनाया, हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स ने संविधान बनाया।
तो पॉइंट ये है, हम पहले के अपेक्षाकृत ज्यादा सेकुलर हुए हैं। देखो इन स्लाइड्स में आपको कुछ नहीं मिलेगा, आज के आर्टिकल में पॉइंट्स तो हैं लेकिन ज़्यादा नहीं है, लेकिन हम सेकुलरिज्म को थोड़ा डीप से डिस्कस कर रहे हैं, इसलिए स्लाइड में आपको ज़्यादा कुछ मिलेगा नहीं, आप नोट डाउन कर सकते हो जो हम डिस्कस कर रहे हैं। किसी भी देश में अगर देखो दो चीज़ें होती हैं तो उस देश को आप सेकुलर नहीं कह सकते। अगर रिलीजियस लीडर्स का किसी देश की गवर्नेंस में इंटरफेरेंस होता है तो उस देश को आप सेकुलर नहीं कह सकते। आप मुझे एक बात बताइए, ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं खामेनी, वो रिलीजियस लीडर हैं, उनका इंटरफेरेंस होता है काफ़ी ज़्यादा ईरान की गवर्नेंस में। बहुत सारे इश्यूज पर डिसीजन नहीं लिया जा सकता उनकी अनुमति के बिना। तो क्या ईरान सेकुलर कंट्री है? बिल्कुल नहीं, ईरान एक सेकुलर कंट्री नहीं है। तो अगर किसी देश में, अगर किसी देश की गवर्नेंस में उस देश के रिलीजियस लीडर्स का इंटरफेरेंस होता है तो उस देश को आप सेकुलर नहीं कह सकते। दूसरा, अगर किसी देश ने पर्टिकुलर धर्म को अपना नेशनल रिलीजन डिक्लेयर किया है तो उस देश को आप सेकुलर कंट्री नहीं कह सकते। आप मुझे एक बात का जवाब दीजिए, पाकिस्तान, बांग्लादेश, क्या ये सेकुलर कंट्रीज हैं? नहीं हैं, क्योंकि पाकिस्तान और बांग्लादेश ने इस्लाम को अपना रिलीजन डिक्लेयर किया हुआ है, तो ये सेकुलर कंट्रीज नहीं हैं। मतलब वो देश जहां पे रिलीजियस लीडर्स का इंटरफेरेंस होता हो या फिर उस देश ने किसी पर्टिकुलर धर्म को अपना नेशनल रिलीजन डिक्लेयर किया हो, उन देशों को आप सेकुलर कंट्रीज नहीं कह सकते। अब बात करते हैं सेकुलरिज्म के विभिन्न मॉडल्स के बारे में। सबसे पहले है देखो वेस्टर्न कंट्रीज का मॉडल। देखो वेस्टर्न कंट्रीज खास करके यूएसए में कंप्लीट सेपरेशन है धर्म और पॉलिटिक्स के बीच में। धर्म पॉलिटिक्स के अंदर इंटरफेयर नहीं करेगा और पॉलिटिक्स यानी स्टेट धर्म के अंदर इंटरफेयर नहीं करेगा। जैसे देखो हमारे देश में सबरीमाला का इशू हुआ, हाजी अला, हाजी अली दरगाह का इशू हुआ, ट्रिपल तलाक का मामला था, सब पर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स आई और Supreme Court is part of state. लेकिन ये सब चीजें यूएसए में होती तो शायद यूएसए की जो सुप्रीम कोर्ट थी वो इन मसलों पर अपनी जजमेंट नहीं देता, वो ये कह के छोड़ देता कि भैया ये धर्म के इंटरनल इश्यूज हैं और हमारे यहां पर सेकुलरिज्म है, स्टेट धर्म के अंदर इंटरफेयर नहीं करेगा। तो वहां पर कंप्लीट सेपरेशन है। वैसे देखो वेस्टर्न कंट्रीज में फ्रांस का थोड़ा सा अपना अलग सा मॉडल है, यूके का अलग सा मॉडल है। फ्रांस के मॉडल की खास बात यह है, वो तो ये बोलते हैं कि आप रिलीजियस आइडेंटिटी को प्राइवेट स्फीयर में रखो, पब्लिक स्फीयर में लेकर ही ना आओ। जैसे फ्रांस में पगड़ी यानी टर्बन, बुर्का, ये सब पहनने की आज़ादी नहीं है पब्लिक स्पेस में। वो बोलते हैं रिलीजन को आप घर पर छोड़कर आओ। और यूके के सेकुलरिज्म के मॉडल को तो कुछ एक्सपर्ट्स सूडो सेकुलरिज्म का मॉडल बोलते हैं। वो ये कहते हैं कि चर्च को पैसा दिया जाता है, चर्च को फंड्स अवेलेबल करवाए जाते हैं यूके की सरकार के द्वारा, जबकि दूसरे धर्मों के जो संस्थान हैं, धार्मिक संस्थान जैसे मंदिर, गुरुद्वारे, उनको पैसा नहीं उपलब्ध करवाया जाता है। तो यूके का जो सेकुलरिज्म मॉडल है वो सूडो सेकुलरिज्म मॉडल है, ऐसा कुछ एक्सपर्ट्स के द्वारा कहा जाता है। तो ये हमने बात की वेस्टर्न कंट्रीज के सेकुलर, सेकुलरिज्म के मॉडल के बारे में। अब देखो टर्की के सेकुलरिज्म के मॉडल के बारे में डिस्कस करते हैं। कमल पाशा, जिन्होंने रूल किया था टर्की में ओटोमन एम्पायर के डिसएम्पावर होने के बाद, मतलब फर्स्ट वर्ल्ड वार में टर्की हार गया था क्योंकि टर्की ने जर्मनी का साथ दिया था और जर्मनी ये सब युद्ध हार गए थे। जीत, जीत किसकी हुई थी? यूके, फ्रांस, इन देशों की जीत हुई थी। तो ओटोमन एम्पायर को टुकड़ों में बांट दिया गया था, टर्की में रूल आया था कमल पाशा का। उन्होंने देखो क्या किया, धर्म को एक्टिवली सप्रेस करने की कोशिश की। मतलब उनका जो सेकुलरिज्म का मॉडल था वो अलग तरह का था। उन्होंने बल्कि ये इंश्योर किया कि स्टेट जो है वो एक्टिव भूमिका निभाएगा ताकि रिलीजन को सप्रेस किया जा सके। जैसे पहले वहां पे इस्लामिक कैलेंडर को माना जाता था, लेकिन कमल पाशा के कार्यकाल में ग्रिगोरियन कैलेंडर को माना जाने लगा। पहले शुक्रवार की छुट्टी होती थी, लेकिन उन्होंने संडे की छुट्टी करवा दी। मतलब स्टेट इंटरफेयर नहीं करेगा, उससे भी वो एक कदम आगे बढ़ गए। वो बोलते हैं स्टेट इंटरफेयर करेगा और रिलीजन को सप्रेस करने की कोशिश करेगा। तो ये टर्की का मॉडल था। अब बात करते हैं इंडिया के मॉडल की। वैसे इंडिया के मॉडल डिस्कस करने से पहले आप कम्युनिस्ट कंट्रीज का मॉडल भी आ, डिस्कस कर सकते हो। कम्युनिस्ट कंट्रीज जैसे चाइना, नॉर्थ कोरिया, क्यूबा, यहां पर रिलीजन, गॉड, इन सबको माना नहीं जाता है। कम्युनिस्ट कंट्रीज जो होते हैं वो कार्ल मार्क्स के विचारों को मानते हैं और कार्ल मार्क्स कहा करते थे religion is opium of masses, मतलब रिलीजन जो है वो वर्किंग क्लास के लोगों को नशा देने के लिए है, एक नशे का काम करता है रिलीजन। वैसे वर्किंग क्लास के लोग बहुत दुखी होते हैं पूंजीपति क्लास के लोगों से, यानी बुर्जुआ लोगों से, कैपिटलिस्ट लोगों से, और वो रेवोल्यूशन ना लेकर आ जाएं, क्रांति ना कर दें बुर्जुआ क्लास के रूल के अगेंस्ट। इसीलिए वर्किंग क्लास के लोगों को रिलीजन का नशा दिया जाता है ताकि वो अपने ऊपर हो रहे अत्याचार को भूल जाएं, एक्सप्लोइटेशन को भूल जाएं। इसीलिए मार्क्स बोलते हैं religion is opium of masses. जैसे ओपियम से नशा होता है उसी प्रकार से रिलीजन से नशा होता है और पर्सन्स अपनी सिचुएशन को भूल जाते हैं।
तो ये था कम्युनिस्ट कंट्रीज का मॉडल। और अब हम डिस्कस करते हैं इंडिया का मॉडल। देखो इंडिया का सेकुलरिज्म का जो मॉडल है वो प्रिंसिपल डिस्टेंस का मॉडल है, मतलब स्टेट जो है वो सभी रिलीजन से दूरी बनाकर रखेगा, लेकिन यहां पर ध्यान से सुनिएगा, आवश्यकता पड़ने पर स्टेट जो है वो धर्म के अंदर इंटरफेयर कर सकता है। और ये आवश्यकता कब पड़ती है? जब देखो किसी रिलीजन के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा हो, मतलब किसी धर्म के लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा हो, तब प्रिंसिपल इंटरवेंशन की जा सकती है स्टेट के द्वारा। या फिर धर्म के अंदर भी कुछ लोगों को, को के ऊपर अत्याचार हो रहा हो, डिस्क्रिमिनेशन हो रहा हो, तब भी स्टेट के द्वारा इंटरवेंशन किया जा सकता है। या फिर कोई रिलीजियस वैल्यू जो है वो सोसाइटी की प्रोग्रेस में बाधा है, तब भी स्टेट के द्वारा इंटरवेंशन किया जा सकता है। इन तीन चीजों को अब मैं डिटेल से बताता हूं। जैसे देखो हमारे देश में आपको पता है देश के संविधान में ग्रुप राइट्स हैं, आर्टिकल 25, 26, 23, 28, उसके बाद 29, 30, ये ग्रुप राइट्स हैं ताकि किसी धर्म के साथ डिस्क्रिमिनेशन ना हो। इंटर रिलीजियस पैरिटी मेंटेन रखने के लिए ये ग्रुप राइट्स काम आते हैं, मतलब सभी धर्म इक्वल हों और किसी धर्म के साथ डिस्क्रिमिनेशन ना हो। देखो हमारे संविधान में ग्रुप राइट्स का प्रोविजन किया गया है, जबकि वेस्टर्न कंट्रीज के संविधान में इंडिविजुअल राइट्स की बात कही गई है। दूसरी चीज, जैसे देखो सबरीमाला टेम्पल इशू में महिलाओं के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था हिंदू धर्म के अंदर, उसी प्रकार से हाजी अली दरगाह में महिलाओं को नहीं एंटर करने दिया जा रहा था तो उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपना जजमेंट दिया। Supreme Court is part of state, मतलब स्टेट के द्वारा इंटरवेंशन किया गया ताकि धर्म के अंदर भी अगर कुछ अत्याचार हो रहा हो किसी के साथ तो उसे एड्रेस किया जाए। जैसे आप एक और एग्जांपल ले सकते हो, हिंदू धर्म में अनटचेबिलिटी, तो इसको भी एड्रेस किया जा चुका है। स्टेट समय समय पर इंटरवेंशन करता है अनटचेबिलिटी को खत्म करने के लिए। और तीसरी जो बात थी, कोई रिलीजियस वैल्यू अगर सोसाइटी के प्रोग्रेस में बाधा क्रिएट करती है, अब यही मान लीजिए कि आज का जो समय है वो जेंडर पैरिटी का समय है, लेकिन रिलीजियस वैल्यू जो है वो जेंडर पैरिटी में आड़े आ रही है, ऑब्स्टेकल क्रिएट कर रही है, इसलिए स्टेट ने इंटरवेंशन किया। मतलब इंडिया का जो मॉडल है सेकुलरिज्म का, वो देखो प्रिंसिपल डिस्टेंस का है। वैसे तो स्टेट प्रिंसिपल डिस्टेंस मेंटेन करके रखेगा सभी धर्मों से, लेकिन आवश्यकता पड़ने पर स्टेट जरूर इंटरवेंशन करेगा इंटर रिलीजियस पैरिटी मेंटेन करने के लिए, इंट्रा रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन खत्म करने के लिए, या फिर सोसाइटी की प्रोग्रेस में कोई रिलीजियस वैल्यू आड़े आ रही है तो उसको एड्रेस करने के लिए। तो ये हमने इंडिया के सेकुलरिज्म के मॉडल को डिस्कस किया जो हमारे संविधान में है। अब लास्ट में देखो एक गांधी का सेकुलरिज्म का मॉडल है। गांधी जी का सेकुलरिज्म का मॉडल देखो सिंपल है। सभी जो रिलीजियस कम्युनिटीज हैं पर्टिकुलर टेरिटरी में, जैसे हमारे देश में काफी सारी रिलीजियस कम्युनिटीज हैं, वो मिलजुल के रहें बिना किसी वैर भाव के। ये पीपल डिपेंडेंट नोशन है।
गांधी जी का आइडिया ये था, वैसे तो देखो सभी कम्युनिटीज मिलजुल के रहेंगी ही, लेकिन अगर कल को टेंशन क्रिएट होती है विभिन्न कम्युनिटीज के बीच तो स्टेट इंटरवेंशन करे सोशल फैब्रिक मेंटेन रखने के लिए, ताकि जो टेंशन क्रिएट हो गई हैं विभिन्न धर्मों के बीच, जो मिसकम्युनिकेशन हो गया है उसे एड्रेस किया जाए। तो ये गांधी का सिंपल सेकुलरिज्म का मॉडल था। किसी एक कम्युनिटी को आप आइसोलेट मत कीजिए, एलिनेट मत कीजिए, सभी धर्म के लोग मिलजुल के रहें पर्टिकुलर टेरिटरी में। सभी धर्म के लोग दूसरे धर्मों से काफ़ी कुछ सीख सकते हैं क्योंकि सभी धर्मों का जो ऑब्जेक्टिव है वो सेम है। गांधी जी देखो देश की डाइवर्सिटी से भली भांति से परिचित थे, वो इस बात को समझते थे कि रिलीजन को हमारे देश से ख़त्म नहीं किया जा सकता है, तो सबसे बेहतर जो ऑप्शन है वो यही है, सभी धर्मों के लोग मिलजुल के रहें एक साथ। इसके अलावा वैसे आर्टिकल में एक पॉलिटिकल सेकुलरिज्म की बात भी कही जाती है। हमारे देश में कुछ पॉलिटिकल पार्टीज सूडो सेकुलरिज्म को अपनाती हैं, उनका मकसद है सिर्फ और सिर्फ पावर पर काबिज होना, और इसके लिए वो दंगे भी करवा सकते हैं, इसके लिए वो लोगों को धर्म की आइडेंटिटी के आधार पर बांट भी सकते हैं ताकि वोटों का ध्रुवीकरण हो, पोलराइजेशन हो। बात किसी एक पॉलिटिकल पार्टी की नहीं है। इस पूरे इशू में सभी पॉलिटिकल पार्टीज हमेशा अपना अपना फायदा देखती हैं कि कैसे कौन से इशू पर उन्हें ज़्यादा वोट मिल सकते हैं, कैसे वोटों का ध्रुवीकरण किया जाए। तो ये जो पॉलिटिकल सेकुलरिज्म है, इस मॉडल ने देश को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है। लास्ट में कंक्लूजन में कहा जाता है, देखो इंडिया को जिस चीज़ ने इंडिया बनाया है, जैसे इंडिया में पब्लिक एटिकेट्स, सिविलिटी, रिफाइनमेंट्स, मतलब इंडिया के कल्चर में ये सब जो चीज़ें हैं उनमें सभी धर्मों का रोल है, मतलब सिर्फ एक धर्म का रोल नहीं है। इंडिया के कल्चर के डेवलपमेंट में सभी धर्मों का रोल रहा है। जैसे कवाली, गजल, ये देखो आज भजन का पार्ट है। हिंदी फिल्मों में ग्रेटेस्ट भजन गाए गए हैं साहिर लुधियानवी के द्वारा, जावेद अख्तर के द्वारा, मतलब लिखे इनके द्वारा गए हैं और गाए गए हैं मोहम्मद रफ़ी, लता मंगेशकर इनके द्वारा, और कंपोजिशन नौशाद और ए आर रहमान इन म्यूजिशियन ने किया है। तो कहने का मतलब यही है कि इन, आज इंडिया जो इंडिया है वो देखो किसी एक धर्म की वजह से नहीं है, उसमें सभी धर्मों का कंट्रीब्यूशन रहा है और हमारा जो कल्चर है वो कंपोजिट कल्चर है जिसमें हमें सभी धर्मों के रोल को रिकॉग्नाइज करना होगा और सभी लोगों को टॉलरेशन डेवलप करनी होगी दूसरे धर्मों के लोगों के प्रति, ताकि गांधी जी का सेकुलरिज्म का जो मॉडल है, सभी धर्मों के लोग मिलजुल कर इंडिया में रहें बिना किसी वैर भाव के, उस मॉडल को जीवंत किया जा सके।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.